इनके लबे रंगी की निठाबरें थी के जिसने सादिक हैं इनका सवाल ये है कि इनको एक जानकारी लेने यूटूब पर देखा गया है कि सोशल मीडिया पर किसी इसलामिक आइडी या कोई इसलामिक प्रोडेक्ट या कोई और प्रोडेक्ट परमोट करना उसकी कमिशन लेना कैसा है यानि उसका अड़टाइसमेंट करके पैसा कमाना कैसा है इसके बारे में शायद मैंने तफसील जो है वो वीडियो बना रखी है आप यूटूब पर सर्च करें सिकंदर वारसी अबाउट यूटूब अरनिंग तो इसके आपको तीन पार्ट देखने के मिलेंगे गालिबन इसके अंदर तीन पार्ट में से किसी में भी यूटूब के जरी congress कमाई गई जाइस तरीके और जाइस तरीके से कमाई गई पैसों का उसके अंदर जो है वो भिकर किया गया है बाकी किसी भी प्रोडेक्ट का अपनी वीडियो के अंदर जो है एड्स करना और उस एड्स से पैसा लेना ये दोनों चीज़े जाइज है अब वो चीज़ चाहें वो इसलामी को हो या फिर घार इसलामी को हो दोनों सूरते में जाइज हैं जबके इस चीज़ जो है वो खिलाफ शरिया नहीं होनी चाहिए मसलन ये कि किसी नाजाइज चीज़ का अडवर्टाइसमेंट करना जैसे वीडियो गेम्स की तरीज़ दिलाना या किसी सूधी एप्लीकेशन की तरीज़ दिलाना या किसी जुए वाले एप्लीकेशन जैसे क्रिकेट वगेरा होता उसकी तरीज़ दिलाना उसका प्रमोशन करना लोगों के अंदर उसका अड़डाइसमेंट करना ये नजाइज और गुना है क्योंकि गुना के काम पर मदद है और लोगों को बेहायाई की तरफ बुलाने वाली बात है इसी तरीके से कोई जाइज प्रोडेक्ट मसलें ये के कपड़ा या खाने पीने की कोई दूसरी चीज या किसी मॉबाइल का अप्लिकेश यानि मॉबाइल का जो है वो परमोट करना या उसकी वीडियो के अंदर उसका प्रमोशन करना ये भी जाइज है अब क्यूंकि मॉबाइल के अंदर अब लोग जो खरीदने के बाद जो दूसरे चीज या गुना की देखेगा वो इसका जिम्मेदार है वगरना ये के मॉबाइल के फीचर जो है वो पताई जा सकते हैं इसी तरह किसी इलेक्ट्रोनी ये लेक्टिकल्स गैजट जैसे घड़ी है माइक्रोफोन है कैमराज वगेरा हैं तो इन सब का भी जो है जाइस प्रोडेक्ट का प्रमोशन करके इस्ला आरीफ करना जो चीज़ें नहीं है या लोगों को धोगा देना यह जाइस नहीं मिसाल के तौर पर कोई मॉबाइल है उसके अंदर अगर कंपनी बताती है कि इसका आपको परचार करना उसके यह खासित बतानी है और उस खासित अंदर एक चीज़ मौजूद नहीं है तो फ ना मिलेगा तो इस चीज़ से जो है वो परेज किया जाए बाकि उसकी वो खुसूसियाद जो वाकरी उसमें मौजूद है और जिसका बताना जरूरी है वो सब चीज़े बता देनी चाहिए और उसमें ज्यादा मुबाल के का इस्तिमाल ना करे जूट का इस्तिमाल ना करे तो इस तरीके से उसकी इंकम जो है वो लेना जाइस हो सकती है